हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Israfil study में। आज हम कक्षा दस गणित में विलोपन विधि से दो चर वाले रैखिक समीकरण को हल करना सीखेंगे। इस प्रकार के क्वेश्चन मैट्रिक बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है, यानी विलोपन विधि से समीकरण को हल करने के लिए एक न एक क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में जरूर पूछा जाता है, इसीलिए इसे अच्छे तरीके से समझिएगा। उसके बाद हम प्रतिस्थापन विधि, वज्र गुणनखंड विधि, अनुपात निर्णय विधि और ग्राफीय विधि से भी दो चर वाले रैखिक समीकरण को हल करना सीखेंगे। ठीक है, तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन है विलोपन विधि से हल करें। यहाँ हमें समीकरण एक दिया है x प्लस वाई बराबर पाँच और दूसरा समीकरण है दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर चार। तो इसे हम विलोपन विधि से हल करेंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि विलोपन का मतलब क्या होता है। तो विलोपन का मतलब होता है लुप्त करना, यानी हटा देना, गायब कर देना। तो हम यहाँ से क्या हटाएंगे, यानी किसे गायब करेंगे, तो ध्यान दीजिए, ये दो चर वाले रैखिक समीकरण है, इसमें दो चर है, एक एक्स चर दूसरा वाई चर। तो जब हम विलोपन विधि से समीकरण को हल करेंगे तो इस दोनों समीकरण में से हमें एक्स चर वाली संख्या या वाई चर वाली संख्या को पूरा पूरा हटाना होगा, विलुप्त करना होगा किसी एक चर को, चाहे एक्स वाली चर संख्या हो या वाई वाली चर संख्या हो। ठीक है, अब जान लेते हैं कि हम कैसे हटाएंगे। तो जब भी हम एक्स चर वाली संख्या या वाई चर वाली संख्या को हटाएंगे तो वो दोनों आपस में बराबर होना चाहिए। जैसे कि यहाँ ऊपर x है, नीचे दो एक्स है, तो ये दोनों बराबर है नहीं है, तो हम इसे नहीं हटा सकते हैं। उसी प्रकार यहाँ ऊपर y है, नीचे में तीन वाई है, तो ये दोनों भी बराबर नहीं है, तो इसे भी हम नहीं हटा सकते हैं। तो जब बराबर होगा तभी ना हटेगा। जैसे कि यहाँ देखिए, ऊपर में तीन है और नीचे में दो है, तो ये दोनों बराबर है नहीं है, तो यहाँ हम इसे माइनस करेंगे तो क्या होगा, तीन माइनस दो यानी एक होगा। यदि ऊपर तीन है और नीचे भी तीन है यानी संख्या सेम है, बराबर है, तो हम यहाँ माइनस चिन्ह लगाएंगे तो तीन से तीन क्या होगा, कट जाएगा यानी जीरो होगा, कट गया, लुप्त हो गया यहाँ से। तो यहाँ भी यदि हम x चर को हटाएंगे तो दोनों x चर वाली संख्या बराबर होना चाहिए। यदि हम y चर को हटा रहे हैं तो y चर वाली संख्या बराबर होना चाहिए। चर वाली संख्या बराबर सेम रहेगा तभी हम हटा सकते हैं। तो यहाँ हम इस क्वेश्चन में x चर को हटाएंगे तो यहाँ देखिए ऊपर में x है और नीचे में दो एक्स है, तो ये दोनों बराबर नहीं है। तो हम क्या करेंगे कि समीकरण एक में दो से गुना कर देंगे। तो यहाँ x है, x में दो से गुना होगा तो क्या होगा, दो एक्स, फिर नीचे भी दो एक्स होगा तो ये बराबर होगा, तब हम इसे हटा सकते हैं। तो यहाँ हम समीकरण एक में दो से गुना करेंगे। तो यहाँ अब हम लिखेंगे शब्द में समीकरण एक को कितना से गुना करेंगे, दो से गुना करने पर, ठीक है। इस दो से हम इस पूरे समीकरण में गुना करेंगे, x में दो से गुना करेंगे दो एक्स होगा, ठीक है, फिर प्लस है तो प्लस, y में दो से गुना करेंगे दो वाई होगा, फिर बराबर में पाँच में दो से गुना करेंगे दस होगा। तो ये देखिए नया समीकरण बनकर तैयार हो गया। इसे हम नाम दे देते हैं समीकरण तीन, ठीक है। तो अब देखिए समीकरण तीन और समीकरण दो में x चर वाली संख्या सेम है, बराबर है, तो हम इसे हटा सकते हैं। तो यहाँ ध्यान दीजिए समीकरण दो में दो एक्स प्लस में है, समीकरण तीन में भी दो एक्स प्लस में है। जब हम दो एक्स और दो एक्स को जोड़ेंगे तो क्या होगा, चार एक्स होगा। लेकिन हमें यहाँ से हटाना है, जोड़ना नहीं है। तो हटाएंगे तो हम यहाँ माइनस चिन्ह का प्रयोग करेंगे, ठीक है, तब ना ये कटेगा। दो एक्स में से दो एक्स घटाएंगे तो कट जाएगा, यानी जीरो होगा। तो ये दोनों प्लस में है, तो यहाँ अब हम लिखेंगे कि समीकरण दो में से समीकरण तीन घटाने पर जब हम माइनस चिन्ह का प्रयोग करेंगे तभी हम बराबर वाली संख्या को हटा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ लिख लेते हैं समीकरण दो माइनस समीकरण तीन करने पर। इस प्रकार आप शॉर्टकट में लिख सकते हैं। समीकरण दो में से समीकरण तीन घटाएंगे तो पहले हम समीकरण दो लिख लेते हैं। समीकरण दो है दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर चार, ठीक है। उसके बाद लिखेंगे समीकरण तीन। समीकरण तीन है दो एक्स प्लस दो वाई बराबर दस, तो यहाँ लिखेंगे दस, ठीक है। तो इसे हमें घटाना है तो यहाँ हम एक लाइन ले लेते हैं। तो घटाएंगे तो माइनस का चिन्ह लगाना होगा, तो यहाँ प्लस चिन्ह है और हम यहाँ माइनस चिन्ह लगाएंगे तो उसे गुना कर देंगे, प्लस माइनस गुना करेंगे माइनस होगा। फिर यहाँ प्लस चिन्ह है तो हम माइनस से इसे गुना करेंगे तो प्लस माइनस माइनस, फिर यहाँ भी प्लस चिन्ह है माइनस से गुना करेंगे तो माइनस। तो देखिए प्लस दो एक्स माइनस दो एक्स, ये क्या होगा, हट जाएगा यानी कट गया, एक्स चौड़ वाली संख्या लुप्त हो गया। अब देखिए माइनस तीन वाई माइनस दो वाई, माइनस माइनस क्या होता है, प्लस चिन्ह माइनस का, तो चिन्ह हम माइनस का लगा लेते हैं। अब तीन वाई और दो वाई को जोड़ लेते हैं तो ये होगा पाँच वाई, फिर बराबर में प्लस चार माइनस दस है, प्लस माइनस माइनस चिन्ह बड़ी संख्या का, तो यहाँ दस बड़ा है इसीलिए माइनस चिन्ह होगा। अब घटाएंगे, दस में से चार घटाएंगे छः। यहाँ देखिए बराबर के इस तरफ और इस तरफ भी माइनस चिन्ह है तो माइनस चिन्ह से हम माइनस चिन्ह को भी काट सकते हैं। तो अब ये होगा पाँच वाई बराबर छः, तो यहाँ से वाई बराबर क्या होगा, ये पाँच गुना में है, बराबर की साइड पक्षांतर करेंगे तो भाग में चला जाएगा, यानी छः बट्टा पाँच होगा, पाँच भाग में चला गया। तो यहाँ देखिए y बराबर मान निकल कर आ गया छः बट्टा पाँच, लेकिन हमें x का भी मान निकालना है। तो यहाँ देखिए y का मान तो आ गया, अब क्या करेंगे, इसी y का मान समीकरण एक, दो या तीन किसी भी समीकरण में रखकर x का मान निकालेंगे। तो हम दोस्तों समीकरण एक में y का मान रख लेते हैं। तो लिखेंगे यहाँ y का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक है x प्लस वाई बराबर पाँच, ठीक है। तो लिखेंगे x प्लस वाई है, y की जगह मान रखेंगे छः बट्टा पाँच और बराबर में है पाँच। अब इसे हम सरल करेंगे तो लिखेंगे x बराबर पाँच प्लस छः बट्टा पाँच है, पक्षांतर करेंगे तो माइनस छः बट्टा पाँच होगा। तो अब ये है x बराबर पाँच माइनस छः बट्टा पाँच, तो इसे हल करेंगे यानी भिन्न का घटाव बनाएंगे। पाँच के हर में कुछ नहीं है तो एक है, तो हम यहाँ क्रॉस में गुना कर लेते हैं। पाँच से पाँच में गुना करेंगे पाँच पच्चीस माइनस छः बट्टा में पाँच से एक में गुना करेंगे पाँच। अब घटा लेते हैं, पच्चीस में से छः घटाएंगे उन्नीस बट्टा में पाँच। तो दोस्तों यहाँ जो उन्नीस बट्टा पाँच आया है ये है x का मान, ठीक है। तो x का मान होगा उन्नीस बट्टा पाँच, y का मान छः बट्टा पाँच, x का मान उन्नीस बट्टा पाँच। तो दोस्तों इस प्रकार हम vilopan vidhi से दो चर वाले रैखिक समीकरण को हल करते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ आई होगी। यदि आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए और चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए।